कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने क वर्ग सीखा। क वर्ग के पांच व्यंजन क, ख, ग, घ, अंग। उसके बाद में हमने च वर्ग सीखा। च वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे, च, छ, ज, झ, ञ। उसके बाद में हमने ट वर्ग सीखा, परंतु ट वर्ग का आखिरी व्यंजन नहीं सीखा था। ट वर्ग में हमने ट, ठ, ड और ढ सीखा। उसके बाद में आता है अण। अण सीखने से पहले हम ट वर्ग के व्यंजनों का पुनरावर्तन कर लेते हैं। ट वर्ग में पहला व्यंजन है ट। ट से टब। बच्चों आपको दोहराना है, दोहराना ना भूले। ट से टब, ट से टमाटर, ट से टमाटर। उसके बाद में आता है ठ। ठ से ठप्पा, ठ से ठठेरा, ठ से ठप्पा एंड ठ से ठठेरा। ट, ठ। उसके बाद में आता है, सही बताया, ड। ड से डमरू, ड से डबल रोटी, ड से डमरू, ड से डबल रोटी। ओके, ट, ठ, ड। उसके बाद में आता है ढ। ढ से ढक्कन और ढ से ढलान। ढलान मतलब जब भी हम पहाड़ी रास्तों पे जाते हैं तो हमको ऐसे ढलान दिखता है, जो रास्ता ऊपर जाता है, ऐसे स्लोप दिखता है, वो बोलते हैं ढलान। ढ से ढलान। ट, ठ, ड, ढ। उसके बाद में आता है अण। अण भी खाली होता है। अण से कोई शब्द शुरू नहीं होता है। अण शब्दों के बीच में नहीं तो शब्दों के अंत में उपयोग किया जाता है। इधर आपके लिए अण का पिक्चर है। अण अण बाण। जब भी शब्द खाली होता है हम लोग क्या करते हैं? ताली बजाते हैं ना। जैसे अंग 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 से खाली, य भी खाली था, वैसे अण भी खाली है। अण से खाली और बच्चों बजाओ ताली। Let's clap. अब हम अण के शब्दों से बनी हुई एक कहानी सुनेंगे। बच्चों आपको वो कहानी ध्यान से सुननी है।
ये कहानी है बच्चों रामायण की कहानी। रामायण की कहानी बहुत बड़ी है, परंतु उस कहानी का हम छोटा सा जो हिस्सा है वो सुनेंगे, जिसमें अण के शब्दों का उपयोग किया गया है। अण से शब्द शुरू नहीं होता है, परंतु अण शब्दों के बीच में नहीं तो शब्दों के अंत में उपयोग किया जाता है। रामायण रामायण में कहानी हम किसकी सुनने वाले हैं? राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी की कहानी। राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था और वो तीनों जंगल में रह रहे थे, एक छोटे से घर में जिसको हिंदी में कुटिया बोलते हैं। और जब भी वो जो लोग जंगल में रह रहे थे, अचानक से सीता जी को आवाज आई और वो देखने बाहर गई। उन्होंने देखा कि एक स्वर्ण हिरण था, वो जंगल में खेल रहा था, वो इधर से उधर भाग रहा था। उनको वो हिरण बहुत पसंद आया। सीता जी ने राम जी को बोला, मुझे ये हिरण चाहिए ही चाहिए। राम जी ने बोला, प्राणियों को हमको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, मैं उसे नहीं ला सकता आपके लिए। सीता जी ने बोला, नहीं नहीं नहीं, मुझे तो वो बहुत पसंद है और मुझे वो घर में चाहिए, मैं उसको परेशान नहीं करूंगी। फिर राम जी ने बताया, ठीक है, मैं लेके आता हूँ। उसके बाद में राम जी ने लक्ष्मण जी को बोला, मैं हिरण लेने जा रहा हूँ, परंतु तुमको यहाँ से किधर भी नहीं जाना है। सीता जी घर में अकेले हैं, उनका ध्यान रखना है। लक्ष्मण जी ने राम जी को प्रणाम किया। प्रणाम, प्रणाम में भी अणा आता है ना, हाँ, वो प्रणाम किया और बोला, कोई बात नहीं, मैं यहाँ ही रुकता हूँ और सीता जी का ध्यान रखता हूँ। और राम जी चले गए। और उसके बाद में जब ही सीता जी घर के अंदर थे, एकदम से जोर से आवाज आई और सीता जी डर गए। उन्होंने लक्ष्मण जी को बोला, क्या हुआ, जरा जाके देखो, राम जी को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हुई ना, उनको कुछ तकलीफ तो नहीं है ना। लक्ष्मण जी ने बोला, राम जी ने मुझे आदेश दिया है, मुझे यहाँ ही रुकना है, तो मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। फिर सीता जी ने बताया, नहीं, आपको तो जाना ही पड़ेगा, आपको देखना होगा राम जी को कुछ हुआ नहीं ना। फिर लक्ष्मण जी ने बोला, ठीक है। लक्ष्मण जी ने घर के बाहर एक लाइन, एक रेखा बनाई, जिसको बोलते हैं लक्ष्मण रेखा। और सीता जी को बोला, आपको ये लक्ष्मण जो रेखा है, ये जो लाइन खींची है, उसके बाहर नहीं आना है। तो सीता जी ने बोला, ठीक है, मैं नहीं आऊंगी बाहर। फिर लक्ष्मण जी चले गए और वहाँ एक राक्षस आया, रावण। उसने अलग रूप लिया हुआ था, वो एक ऋषि था और वो आया। उसने बोला, बाहर आके भिक्षान देही। सीता जी ने बोला, ये लो, मेरे पास इतना ही है। तो रावण था वो वो ऋषि नहीं था, वो रावण था। सीता जी ने बोला, मैं इसके बाहर आके नहीं दे सकती, ये लक्ष्मण रेखा है, इसके बाहर मुझे आना अलाउड नहीं है, मैं उसको बाहर नहीं आ सकती उससे। फिर रावण ने बोला, नहीं, अगर आप अंदर से खाना दोगे मैं नहीं लूँगा। फिर सीता जी जैसे ही वो रेखा को पार करके बाहर गई, रावण ने सीता जी का हाथ पकड़ लिया और उनको बिठा के उड़ गया। वो विमान था, एरोप्लेन होता है ना अभी, वैसे वो जमाने में एक विमान था, उसके अंदर सीता जी को बिठा दिया और वो भागने लगा। वो लंका जा रहा था और राम जी और लक्ष्मण जी को नहीं मालूम था, परंतु सीता जी ने सोचा राम जी और लक्ष्मण जी को नहीं मालूम है मैं कहाँ हूँ। तो उन्होंने रास्ते में अपने जो आभूषण, आभूषण मतलब हाथ में जो पहनते हैं, गले में पहनते हैं, कान में मम्मा पहनती है ना ऑर्नामेंट्स, उसको हिंदी में आभूषण बोलते हैं, वो सब गिरा दिए ताकि राम जी और लक्ष्मण जी उनको ढूंढते ढूंढते पहुंच जाए। और सीता जी को रावण उनके घर लेके चला गया। और इधर राम और लक्ष्मण जब घर पे आए तो उनको सीता जी नहीं दिखे, परंतु जो सीता जी ने आभूषण नीचे गिराए थे वो आभूषण को देखते देखते वो लोग पहुंचने ही वाले थे जहां सीता जी को रखा था, है ना। बच्चों, ये कहानी मैं इधर ही अंत करती हूँ, क्योंकि इसमें हमने देखे बहुत सारे शब्द जो कि व्यंजन अण से शुरू तो नहीं होते, परंतु व्यंजन अण का उपयोग किया था वो शब्दों में, जैसे कि प्रणाम, रामायण, लक्ष्मण, आभूषण, स्वर्ण, हिरण। बच्चों, मुझे आशा है आपको ये शब्द जो थे जिसमें व्यंजन अण का उपयोग किया था वो समझ में आए होंगे। अभी हम व्यंजन व्यंजन अण लिखते कैसे हैं वो देखेंगे। व्यंजन अण लिखने के लिए आप कौन सी बुक लोगे? माई स्किल बुक। सही बताया आपने। माई स्किल बुक लेके हम क्या करेंगे, पेज खोलेंगे और लेफ्ट साइड पे डेट लिखेंगे।
Page number 45 and the date is 28.7.20 ये लिखने के बाद में हम व्यंजन अणक लिखते कैसे हैं उसकी प्रैक्टिस करेंगे। आपने इंग्लिश में लेटर यू लिखा होगा, ये ऐसा ही कुछ दिख रहा है, है ना? पहली लाइन से दूसरी लाइन को टच करते हुए वापस पहली लाइन को टच करेंगे और हम बनाएंगे यू। वापस एक बार लिखेंगे। पहली लाइन से शुरू करके दूसरी लाइन से पहली लाइन तक हम बनाएंगे यू और उसके थोड़ा सा नज़दीक हम बनाएंगे पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन और स्लीपिंग लाइन बनाना नहीं भूलना है। ये हो गया हमारा अण। अण से बाण, अण से प्रणाम, अण से रावण, अण से लक्ष्मण। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में छोटा यू और पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, सीधी रेखा और sleeping line on the first line, पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनाएंगे अण। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन से दूसरी लाइन के बीच में हम बनाएंगे यू, छोटा यू, और उसके बाजू में पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाएंगे और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन। ये हो गया अण। बच्चों, आपको ये पूरा पेज लिखना है और अच्छे से राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। बच्चों, अभी हमने ट वर्ग के पांचों व्यंजन सीख लिए हैं। तो हम क्या करेंगे, हम पांचों व्यंजन साथ में लिखेंगे। वो पांचों व्यंजन साथ में लिखने के लिए हमको अपनी हिंदी की ग्रीन कलर की नोटबुक लेनी है और उसमें नेक्स्ट पेज ओपन करना है। जैसे कि आपको मालूम है, आपको पेज में लेफ्ट साइड कॉर्नर में पहले डेट लिखनी है और उसके बाद में हमको व्यंजन लिखना शुरू करना है। ये व्यंजन आप एक लाइन में लिखोगे, पूरा ट वर्ग साथ में लिखोगे। पहले ट, ठ, ड वैसे नहीं, पहले ट, ठ, ड, ढ, ण, ये पूरा लाइन खत्म होने के बाद में वापस लिखना है। ऐसे लिखने से आपको ट वर्ग पूरा साथ में लिखने की अच्छी से प्रैक्टिस हो जाएगी। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन अण और पूरा ट वर्ग समझ में आया होगा। धन्यवाद।